पर सियास है थे तो आज राम भक्तों का इंतिजार खत्म हो गया और रेलवे की रामायन एक्सप्रेस अपनी पहली धाम यात्रा पर निकड़ पड़ी 15,130 रुपए के पैकेज में ये ट्रेन 16 दिनों में रामायन सर्किट के सफर को तै करेगी जिसमें आयोध्या, चित्रकूर, प्रयाग, काशी, नंदिक राम, सीतामनी, जनकपुर, शुंगेरपुर, नासिक, हमपी और रामेशुरम शामिल है ट्रेन दिली के सफदर्जन रेलवे स्टेशन से रवाना की गए ट्रेन अपनी यात्रक तमिलांडू के रामेशुरम में 16 दिनों में पूरी करेगी दिली से निकलने के बाद ट्रेन का आयोध्या में पहला पड़ाव होगा और इसके बाद यहां नुमान गड़ी, राम कोट और कनक भवन मंदिर जाने वाली है आठ सो यात्रों के कुल शमता वाली ये ट्रेन खचा कज भरी थी जिसमें सभी यात्री खुश नजर आये और राम नाम की धुन चपते हुए नजर आये जहां जहां चरण पड़े रगुवर के यानि भगवान श्री राम जिन जगों पर गए थे उन तमाम जगों पर अब ये यात्री जो है वो श्री रामायण एक्स्प्रेस के जरीए जाएंगे खासे उत्साहित हैं प्रभूश श्री राम में पर बहुत मिश्कुल हो जाता है इतनी कम्परी में जग जगे जगे जगें के लोग मिलेंगे तो नया एक्सप्रियंस देखने को मिलेगा ! खाने पीने का प्रभंद बीच में अपने इधरत की चीज़े मिलेंगे आथी अकल्ब सरकार ने खास तोर पर उन लोगों का भी खास ध्यान रखा है जो की वरिष्ट नागरिक हैं बुजुर्ग हैं अकेले यात्रा नहीं कर सकते हैं और यही वज़ा है कि सब अब एक साथ 800 यात्री एक साथ जाएंगे उन तमाम जगों पर जाएंगे जहां प्रभू श्री राम क चरल पड़े थे वीडियो जनलिस्ट चेतन शर्मा के साथ अभिशेक पांडे न्यूस देशन दिल्ली